स्वागत है हकीम साब बहुत धन्यवाद आपका हकीम साब बात करूं अगर मैं जैतुन के सिर्के को लेके तो हमने तो कभी नहीं सुना था कि जैतुन नाम का भी एक सिर्का आता है जैतुन का नाम हमने जरूर सुना है लेकिन अब जैतुन का सिर्का भी इतना फाइदमन हो र जाहत दे ही रहा है उनकी शुगर कंट्रोल भी हो रही है और साथी साथ जो रोगी नहीं है उनके लिए भी यह बहुत लाब दे रहा है अधिक्छ चीजा ऐसी है जो आम तोर पर लोग नहीं जानते और उनका परिचे मैं नहीं करा है जितनी भी आती है उसमें को गलती हो तो माफी तो आने वाले वक्त में भी बहुत सारी नई चीज़ है जो आम तोर पर लोग दवावाले और हकीम भी नहीं जानते लेकिन उन पर सबसे पहले रिसर्च होती है किस चीज़ के लिए कितना फायदा करते हैं जब हजारों लाखों लोग पर इनका अनुभाव कर लेते हैं तो फिर पबलिक कर देते हैं कि ये चीज़ अगर इतनी मिकदार में ली जाए तो लोगों को फायदा हो सकता है तो फिर क्योंकि मेरे साथ वीवर्स हैं एजस्तान के 80% लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो फिर फायदा उठाते हैं पिर तो आप देखते ही हैं कि कितनी feedback calls आती हैं कितने लोगों को फायदा होता है लेकिन मैं बस एक ही बात से दुखी हूँ कि जब मैं कोई चीज बताता हूँ तो वो मार्केट में असली होती है लेकिन जब मैं बताने लगता हूँ और लोगों लेने लगते हैं तो फिर लोग नकली देना शुरू कर देते हैं तो बिलकु दर्श को देखी इस चीज से तो आप लोगों को सावधान रहना होगा कि जो कीमती रौ माटीरियल आप लोगों को हकीम सहाब बताते हैं वो ना सिर्फ आप लोगों के किसी भी रोग को जर से खत्म कर सकते हैं बलकि आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं क्या वाके में ये मतलब ऐसा एक ट्रीटमेंट है कि हमें बड़े से बड़े रोग से निजात मिल सकती है बिलकुल दर्श को यकीन मानिए अपने अनुभव भी आप लोगों के साथ साजह करते हैं हकीम सहाब तो तुरंत आप लोग इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पर हैं अगर आप लोग लाइप हकीम सहाब से बात करना चाहते हैं असी के साथ कुछ कॉलर जुड़ गए हैं बात कर लेते हैं पहले कॉलर है ममता त्यागी जी यूपी से स्वागत है आपका अलो हालो हलो नमस्ते मेरम जी नमस्कार मेरम हकीम जी से बात करवा दो जी त्यागी साथ बताएं क्या सवाल है मैं सुनुदी जी जी आपका एक तो बहुत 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 बनिलवाद देना है जी विशिज को दर्ब ठाग उतलों वगेरा में बहुत ज़्यादा कमर में अब बहुत बहुत मुबारणद मुबारण कहां से लिया था सिया-गौन अचली आपके करोल बाग से मगए था जी अच्छा अच्छा और कोई सेवा पहले अराम नी हो रहा था जी अपने बता है जी ये टोईलेट बागरा आपका इंगलिस होना चीए और ये आपकी कुछ लापरवाई हो रही है इस बार बहुत अराम हो गया जी अच्छा पर मैं तो और कोई सवाल बताईए हां जी हां जी दिक्कत यह है कि इसके सिद्धे हाथ की तरफ जो सिद्धे वाला जबड़ा है ना जी मूँ का उसमें डर्द है कही साल से और उसमें आराम नी हो रहा बहुत जादा उसमें आगशी बलती है और वो हलका खुला हुआ हुआ है आपको सचा मश्वरा देना भगवान ने आपको फायदा दिया उसके नाम पर किसी गरीब की कुछ मदद जरूर करें ताकि भगवान भी खुश हो जाए ना मेरा जरूर हो रहा है लेकिन मैं ना आपको नुक्सान पहुचा सकता हूँ ना फाइदा मैं तो अपना जो अनुभव है वो शेयर करता हूँ अब आपको भगवान ने फायदा दे दिया बहुत बहुत शुकर करें और इसका परचार परसार करें अपने सब भाईयों में, रिष्टेदारों में, गाउं में, दोस्तों में, सुस्राल में, महकें में, उन लोगों को भ फायदा होना चाहिए, देखिए, दुनिया बड़ी जालिम है, और बताती नहीं, फायदा भी हो जाता है, तो लेकर बैठ जाते हैं, आप ऐसे मत बनना, आप सब को बताइए, कि भाई, फायदा हो जाता है, और मैंने कहा था, कि आप सबर रखें, सैयम रखें, क्यों ये इ लाज ही सैयम रखने वाले का है, अब मेरा काम खतम हो गया, आप जितना परचार परसार करेंगे इसका, इतना ही लोगों को फायदा होगा, इतना ही भगवान खुश होगा, तो मेरी तरफ से आपको ये निवेदन है, कि असली चीज़ का, लोग नकली का को करते हैं, आप अ लाएरा है, जितना आपकी पहुँच है, जिन लोगों तक भी, वो रोग मुक्त होने चाहिए, नहीं तो लोग बीस बीस, तीस, तीस साल से तकलीफ में हैं, मैं चाहता हूं कि ऐसे लोग ठीक हो, ये उसका अपने पास लिखके रखिए, कैसे खाना है, सब को समझाईए, औ आप ने मुझे होन करके बता दिया, अब देखिए, ये आप जानते हैं, पेट्रोल, जो स्कूटर में डालते हैं पेट्रोल, ये पेट्रोल, वो कॉटन भीगो गए, अपनी पतनी के जहां पर वो है ना, जगा इंप्रेस, वहां पर ऐसे लगा के हटा लिया करिये रोज़ ना, थोड़ा सा मुलट का लें, ऐसा करके, एक दिन में एक बार करें, तीन दिन लगातार करें बस, और मुलट का लिया करें, ऐसे बो लगा के पट्रोल, या इस्प्रिट, इस्प्रिट जो डॉक्टर सिरींग पे ऐसे साफ करके आपके इंजेक्शन लगाता ना, वो, इन सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, और आपके किचन के गरम मसालों पीपले होती है, वो, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, सौसो ग्राम, और तीस ग्राम पीपले, आपके किचन के जो गरम मसालों में होती है, आपकी पत नी जानती होंगी, पीपला मू पूल भी कहते हैं वह तीस गिराम बाकी चीज़ें सो गिराम पाउडर बनाएं और एक चमच सुबह खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं खिलाएं चोटा जाएगा चमच गरम गिलास पानी पिला दे और ऐसा एक दो महीने लगातार कर सकते हैं तो बिलकुल देखिए आपको इतना फाइदा मिला है और बहुत खुशी होती है दर्श को हमें यह सुनके यह जानके कि जो नुस्के आपको हकीम साहब बताते हैं वो आपको रोगमुक्त बनाने के साथ आपके मूँ पर एक मुसकान आ जाती है कि हाँ यही वो ट्रीटमेंट था जिससे हम अभी तक चू जागत है आपका जी वालिश्याओ मेरे बेटे को मेने मंगवाय था माजून आर केर गर तीन महीं ने हो गए तर आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपको अल्लावाद उमर दराज करें काईदा हो गया बैटे को जी मेरे बेटे को बहुत फाइदा बहुत अब कभी कवा है और कोई सवाल है आपका तो अबी कर लीजे और मेरा सवाल ये है मैने तबी मंगवाया था मुझे बहुत बहुत अराम है बहुत अराम और तीसरा सवाल मेरा यह सा मेरा कहरा जोग हँआ है स्कीन बहुत बेकार हो रही है थोड़ी सी नमीनली जुर दी है तो मेरे चेहरे पर सवाब और गिलो लाने के लिए कोई अच्छा मिक्षा बताए और जरूर बताएंगे सबसे पहले तो आपने हमें खुश कर दिया बच्चे को भी फाइदा आपको भी फाइदा और ये हमारा फाइदा के आपकी दूआ हमें मिल गई देखिए बच्चे को अभी छोड़ना नहीं अगर कभी कभी होता ये पांच महीने लेना चाहिए पांचे महीने तो अभी उसको और देना माजून आरकेर दे रहे न आप और देना ये दुनिया की अच्छे निस्खों मैंसे है आप आपको गौंसिया जब तक पूरा दर्द ना हो चला जाए वैसे तो जितना आपने हसिल किया होगा उसी में फाइदा बहुंकिन है और वेस्टर टॉयलेट ज़रूर लगवाले ताके दुबारा से नहों देशी टॉयलेट में बैठने से ये बार बार होता है फिर आप लो शबाव और सिल्वटें और चीप हो जाती है अब मर्दों को तो कुछ नहीं लेकिन और तो को सबसे ज़्यादा लगा अपने शबाव से होता है मैं जानता हूं तो दुखए गान मौरिंगा सफएद भी अस्ली ले गान मौरिंगा सफएद अस्ली लेना है अस्ली मिल ग कर दूद में मिला कर या पानी में मिला कर जैसे आपके हालाते सब को फाइदा देता है भगवान की ऐसी देन है जिसको असली मिल गया उसके चेहरे पर शबाब देखिए बुड़ा हाद भी मैं भी खाता हूं कभी-कभी तो लोग मुझे बुड़ा ही नहीं बानते मैं बताता मैं तो नारियल पानी मिला कर ये खाया बुड़े आदमी के बाल जवानों से ज़्याद है मेरे सारे यार दोस्तों के सारे टकले हो गए अब वो मानते नहीं मेरी बात और आप मानिये इसे इसे इस्तिमाल करिए और फाइदा उठाईए जो भी नुश्के से आपको फाइद सुनील जी हरियाना से स्वागत है आपका नमस्कार जी मेरे मैडम दो सवाल है जी बोलिए एक तो मेरे जी इसमेर प्रॉबलम है जी एल थरी, एल पोर, एल पाइप है जी तो चिक्क्यों ये बता रहे हैं जी दूसरा फिर एक मेरी मैडम के हैं वह बाल बाल जटते हैं मुह पर काले काले दबे हैं जी आपके उमर क्या है? मेरी उमर 40 आले में और वाइफ की? उसकी 35 आले में जी ठीक हाँ भाई देखिए एक तो आपके लिए यसा वेस्टन टॉलेट बहुत जरूरी है नहीं है तो सब से पहले वो लगवा है कुर्सी वाला शोचान है नहीं तो बार फाइदा होगा बार बार वो ही हो जाएगा यह कोई मामूली परिशानी नहीं है हमारे जो कमर के डिस्क हैं यह तीन इंप्रेस हैं आपके तो आपको डेसी ट्वालेट में नहीं जाना है अपनी जरूरत के लिए यह दवा से भी ज़्यास दरूरी हो सकता है आप दो गौन बता रहा हूं एक आपकी पत्नी के लिए और एक आपके लिए याद रखना कि आपके लिए गौन सिया है अभी पर जिसका जिकर करा था काला गौन यह असली लेना जरूरी है आधा गिराम सुबा आधा गिराम शाम लीजे सो गिराम भी मिल गया तो आपके रोक के काफी होना चाहिए लेकिन फाइदा पांच साथ दिनके बाद शुरू करता है ये याद रखना ये कोई अंग्रेजी दवा नहीं कि खाया और दर्द गायब आपको जरूरत पड़े दर्द हो तो अंग्रेजी दवा भी ले सकते हैं इसके साथ ये रोक की जड़ पर काम करता ह है आदा आदा ग्राम सुबा नाश्ते के बाद और रात तो खाने के बाद ले पंदरह सोलह रुपे रोस का इलाज है दुनिया का सस्ता इलाज आदा ग्राम सुबा आदा ग्राम शाम खाएं लेकिन असली लेना जरूरी है काला गौन भी कहते हैं गौन सिया भी कहते हैं नक की पत्नी के लिए एक और गॉंद आता है वो भी असली ले गॉंद मौरिंगा सफेद इसमें भी लोगों ने नकली डाल लगा है नेट पे लाल ये पीला सा ये सब को दे रहे हैं और लोगों को फायदा नहीं हो रहा है गॉंद मौरिंगा सफेद ये बर्फी जैसा रंका होता इसका पौडर बनाएए, एक गिराम रोजाना पानी में मिलाके, दूद में मिलाकर, ये नारील पानी मिलाके दे, बालों के लिए और चेहरे के निशानों के लिए, छीपों के लिए, महासों के लिए, और जो बच्चे की हाइट निवड़ती, अगर वो ले, उनको भी फायद हमारी चैनल हकीम सुलिमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बुटन को दबाना ना भूलें ताकि हकीम साहब के घरे लून उसको से जादा से जादा आप वायदा उठा सकें